हेलो फ्रेंड्स, मैं Rakhi और rakhikimajedarrasoi में आपका स्वागत है।
आज मैं बना रही हूँ dhabastyle matarpaneer ki sabji, जो बहुत ही delicious और मज़ेदार होती है और यह बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो चलिए हम बना लेते हैं dhabastyle matarpaneer ki sabji। तो उसके लिए हमें चाहिए 15 से 16 चौकोर टुकड़ों में कटे हुए पनीर। यह मेरा होममेड पनीर है। थ्री बाई फोर्थ कप मटर चाहिए और थ्री बाई फोर्थ कप मैंने काजू और टमाटर का पेस्ट लिया हुआ है, जिसे मैंने एक बड़े साइज का टमाटर और 10 से 12 काजू को पीस करके इसका पेस्ट बना लिया है। इसी के साथ हमें चाहिए लंबाई में कटे हुए प्याज आधा कप। इसी के साथ हमें चाहिए आधा छोटा चम्मच कुची हुई अदरक, आधा छोटा चम्मच कुची हुई लहसुन।
और मसालों में मैंने बस लिए हैं एक छोटी चम्मच दरदरी कुटी हुई धनिया, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर स्वाद के अनुसार। और तड़के के लिए मैंने लिए हैं जीरा एक चौथाई छोटी चम्मच और दो तेज पत्ते हैं, सात से आठ करी पत्ते और दो हरी इलायची को मैंने तोड़ कर लिए हैं, दो लौंग है और छोटे छोटे से ये चार टुकड़े दालचीनी के हैं। अब मैंने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखा हुआ है। तो देखिए कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। तो अब मैं इसमें लगभग दो tablespoon cooking oil add करूंगी और मैं इसी के साथ आधा छोटा चम्मच देसी घी ऐड करूंगी। इससे सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। घी को पिघलने देते हैं। तो देखिए घी पिघल चुका है। तो अब मैं तड़के के लिए रखे हुए खड़े मसाले को ऐड करूंगी। इन सबको थोड़ा चटकने देते हैं। अब मैं इसमें कटे हुए प्याज को ऐड करूंगी और इसे हम हल्के गुलाबी होने तक भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारे हल्के गुलाबी हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें कुची हुई लहसुन और कुची हुई अदरक को ऐड करूंगी। तो इसे मैं लगभग एक मिनट के लिए भून लूंगी, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, लहसुन हमारे भून चुके हैं। तो अब मैं इसमें धनिया, हल्दी और मिर्च का पाउडर ऐड करूंगी और इसे हम लगभग 15 से 20 सेकंड के लिए भून लेते हैं, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। अब मैं इसमें चौकोर कटे हुए पनीर को ऐड करूंगी। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे, जिससे हल्दी का रंग पनीर पर चढ़ जाए। अब हम प्याज को थोड़ा सा साइड कर लेंगे और सारे पनीर को बीच में कर लेंगे। अब हम पनीर को बस हल्का सा गुलाबी होने तक तलेंगे। तो इसे हमें बहुत ज्यादा लाल नहीं करना है, बस हल्का सा इस पर रंग आ जाए, बस उतना ही हमें पकाना है। तो बस इसे हम यूं ही उलटते पुलटते एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पनीर हमारे हल्के गुलाबी हो चुके हैं। अब हम इसे वापस से पनीर के साथ मिक्स कर लेंगे और इसी समय पर मैं इसमें मटर ऐड करूंगी और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे यह हल्के से सॉफ्ट हो जाए। तो इसे हम बस यूं ही चलाते हुए ही पकाएंगे, नहीं तो मसाले हमारे जल सकते हैं, क्योंकि ढाबे वाले भी इसी तरह से बनाते हैं। मटर और पनीर को प्याज के साथ भूनते हैं, इससे सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मटर का रंग चेंज हो चुका है और इसमें से आवाजें भी आने लगी है।
अब मैं इसमें टमाटर और काजू का पेस्ट ऐड करूँगी और इसे हम कढ़ाई से तेल छोड़ने तक भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यह भुन चुका है और इसमें से तेल भी छोड़ने लगा है। तो इसी समय मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और इसे हम मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें मेजरिंग कप से एक कप पानी ऐड किया है। अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करूँगी। तो मैं आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर लेंगे और इसे लो मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए ढक्कन लगा करके पकाएँगे। तो फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे देख लेती हूँ। वाह, देखिए सब्जी हमारी कितनी अच्छी बनकर के तैयार हुई है। तो एक बार मैं इसे चला लेती हूँ। अब गैस ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी हमारी यह dhabastyle matarpaneer ki sabji? देखिए कितनी अच्छी और मज़ेदार बनकर के तैयार हुई है। यह देखने में जितनी मज़ेदार लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी भी है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। अब मैं एक सर्विंग ट्रे ले लूंगी और उसमें मैं अपनी मज़ेदार सी dhabastyle matarpaneer ki sabji को ऐड करूंगी। तो friends, Agar aapko Meri यह recipe pasand aayi ho तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और बेल आइकन को भी ज़रूर से दबा लें, जिससे अगर मैं कोई नई वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। अब मैं इसे थोड़े से धनिया पत्ता से गार्निश करके सर्व करूंगी। तो friends, मिलते हैं एक नई recipe के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय।